लॉक्डॉन में दोस्तंग बीएम डॉब्डू की सवारी, मॉडल पूनम पांदे हुई गिरफतार अक्सर कॉंट्रोवर्सी में रहने वाली एक्ट्रिस और मॉडल पूनम पांदे फिर से नई मुसीबत में फस्ती नजर आ रही है पूनम पांदे को मॉंबई के मरीन ड्राइब में उनकी एक दोस्त के साथ बीएम डबलू कार में पकड़ा गया दोनों को लॉक्डॉन की नियमो को तोड़ने की आरोप में गिरफतार कर लिया गया है और दोनों के खिलाफ एफ आयार भी दरज़ की गई है रिपोस की माने तो जिस समय पूलिस ने पूनम पांदे को पकड़ा वे अपने 46 वरसे साथी सैम एहमद के साथ कार में थी उन पर बिना किसी कारण लॉक्डॉन में बाहर निकल ले और लॉक्डॉन की नियमों का पालन ना करने का आरोप है बतादे की क्रोना वाइरस के मद्य नजर भारत सरकार द्वारा 17 मई तक देज भर में लॉक्डॉण लागू किया गया है सीनियर प्लिस इंस्पेक्टर मृतिंजर हीरे मत ने PTI से बातचित के दौरान बताया कि पूनम पांदे और सैम अहमेद की खिलाफ नेशनल डिजास्टर एक्ट के अंतरगत IPC की धारा 279 और 188 के तहट मुकदमा दायाट किया गया है बतादे की धारा 279 के तहट किसी सक्षपर बिमारी और इंफेक्शन को अपनी गयर जिम्मदारी की वज़से फैलाने और दूसरे की जान को खत्रे में डालने का आरोप लगता है